देखो इतनी जल्दी बॉक्स भर गया। अब बाइक वाले जाएं तो जाएं कैसे, कहाँ मिलती है ये? हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे एक और नए ब्लॉग में उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से। अभी सुबह के 8 बज रहे हैं और मेरी तैयारी हो गई है यहाँ से देहरादून निकलने की, जो कि लगभग है 250 किलोमीटर। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे जाना है बाइक से, और कल रात को ना बहुत भयंकर बारिश लगी, तो रास्तों का पता ही नहीं कि रास्ते सही होंगे नहीं होंगे। चलिए अब कुछ दिनों तक घर के इन खूबसूरत पहाड़ों को बाय बाय करते हैं। और माँ की तैयारी भी हो गई है अभी ऊपर वाले घर में जाने की। Doggy bye bye. अब मेरे पास अभी ये छोटा सा बॉक्स है और यहाँ पर बहुत सारी बेरियाँ भी लगी हैं, तो जाते जाते ना कुछ बेरियाँ Rishu के लिए रख देता हूँ इस बॉक्स में। ये देखो कितनी सारी हैं और Rishu की ये फेवरेट वाली बेरियाँ हैं, इतनी निकाल दी हैं। देखो इतनी जल्दी बॉक्स भर गया। यहाँ पर तो इतनी सारी हैं, मैं बड़ा सा डब्बा भी भर सकता हूँ, लेकिन इसमें इतनी जगह है तो इसको बंद कर देते हैं। बस एक ही चीज़ है, कहीं ये ख़राब ना हो जाए, पर लगभग 5-6 घंटे का सफ़र है, 5-6 घंटे में तो नहीं होंगी ख़राब। अब देखो अभी तो बारिश नहीं हो रही है, लेकिन ऊपर पहाड़ों से बारिश वाले बादल आने लग गए हैं, तो बारिश भी स्टार्ट हो सकती है कभी भी। चलिए जी, आज के सफ़र में मेरा साथी है ऋतिक। अब चलते हैं यहाँ से। अब आजकल देखो धारों में भी कितना ज़्यादा पानी हो गया है, धीरे धीरे ये और ज़्यादा होगा। और बरसात में एक चीज़ की दिक्कत भी है, हर जगह का पानी नहीं पीना चाहिए, सर्दी जुकाम हो जाता है। चलिए जी, अभी हम लोग निकल गए हैं Gaon Se Sahar की तरफ, और ऊपर पर पहाड़ों पे बादल दिखाई दे रहे हैं, तो बारिश लगना पक्का ही है। अब यहाँ पर देखो भाई, बहुत सारी बकरियाँ अभी जंगल जा रही है चरने के लिए। गांव का माहौल ही अलग होता है, इसीलिए बारिश के टाइम पे ना इन रोडों पे चलना मुश्किल हो जाता है। देखो अब बाइक वाले जाएं तो जाएं कैसे, हर जगह पानी है, कीचड़ है। अब यहाँ पर भी रोड की हालत बहुत ज़्यादा बेकार है, और साथ में यहाँ पर आजकल ना काम करने वाले भी लगे हैं, तो ऊपर से पहाड़ी से पत्थर गिरने का डर भी है ऐसे बारिश वाले मौसम में।
ऊखीमठ मार्केट में अभी पहुंच गए हैं और आज यहाँ पर गाड़ियों की खूब चहल पहल है, क्योंकि बारिश हो रही है तो इस वजह से जो यात्रा में गई हुई गाड़ियाँ थी वो भी अब घर आ गई हैं। अब मानसून के टाइम पे ऐसे मौसम में ऐसी रोडों पे चलने के लिए बाइक में ऑफ रोड के टायर तो होने ही चाहिए ताकि बाइक फिसले ना, जो कि मेरी बाइक में है नहीं। अब यहाँ ऊखीमठ मार्केट से बाइक को थोड़ा मिस्त्री के पास दिखाते हैं क्योंकि लंबा सफ़र है, कहीं कोई दिक्कत ना हो सफ़र में। और ये यहाँ से ठीक सामने दिखाई दे रहा है गुप्तकाशी मार्केट। अब ये वाला रूट जाता है यहाँ से केदारनाथ धाम के लिए और यहाँ से ठीक आगे हमें जाना है ऋषिकेश। देखो पहाड़ों की रोड इतनी संकरी होती है, यहाँ पर एक बस और एक ट्रक है, ये दोनों एक साथ आए तो मतलब जाम लग गया और ऊपर से पत्थर गिरने का भी डर। चलो भाई साहब चलो, अरे ठीक ठाक देहरादून यार, हाँ चल ठीक है। अब रोड की हालत ऐसी है कि हम लोग ओवरटेक भी नहीं कर सकते हैं, पता ही नहीं चलेगा कि कब आगे से कोई गाड़ी आ जाए। अब बस वाले भाई साहब को तो अभी साइड तो देनी ही पड़ेगी। अभी 11 बज गए हैं और हम लोग पहुंच गए हैं अगस्त्यमुनि मार्केट में और यहाँ से ऋषिकेश है अब 158 किलोमीटर के आसपास। अभी दिन के 11:30 हो गए हैं, हम लोग रुद्रप्रयाग पहुंच गए हैं। पहुंच गए हैं जी अभी पार्क में और यहाँ पर ना बहुत सारी चीज़ें बना रखी हैं, छोटे बच्चों के लिए झूले, फिसलन पट्टी, बहुत सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर देखो लिखा है I love Rudraprayag और ठीक पीछे पूरा रुद्रप्रयाग शहर दिखाई दे रहा है। अब हर शहर के आसपास एक ऐसी जगह ज़रूर रहती है जहाँ से पूरा शहर दिखता है, तो यहाँ पर भी ना सेम वही है, एकदम व्यू पॉइंट अच्छा है, पूरा रुद्रप्रयाग अच्छे ढंग से दिख रहा है। और साथ में यहाँ पर एक कैफ़े भी बन रखा है। और गर्मी यहाँ पर इतनी ज़्यादा है, गर्मी नहीं एक्चुअली उमस है, क्योंकि कल रात को बारिश हुई, आज थोड़ा सा धूप खिली तो उमस ज़्यादा हो रही है। दिन के अभी 12:30 हो गए हैं और हम लोग पहुंच गए हैं श्रीनगर गढ़वाल। और यहाँ पर इतनी ज़्यादा गर्मी है, ऐसा लग रहा है मेरे चारों तरफ किसी ने जलते हुए अंगारों वाली अंगीठी रख दी हो, इतनी भयंकर गर्म हवा आ रही है। तो यहाँ पर गन्ने का जूस पीते हैं भाई। भैया आप जाकर जान में जाना है भाई। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखा है 105 किलोमीटर ऋषिकेश। अब श्रीनगर में मेरे भाई का रूम भी है, अभी वहाँ पर भी नहीं गए हम लोग क्योंकि वो अभी कॉलेज होगा।
चलो जी अभी लंच टाइम है, लंच करते हैं। लंच करने के बाद हम लोग निकल गए हैं आगे के सफ़र के लिए। और यहाँ पर देखो भाई गाड़ी के क्या हाल हो रखे हैं। और अभी टाइम हो रहा है 1:52, 2 बजने वाले हैं। और यहाँ आगे देखो कितनी तेज़ धूप लगी हुई है, पता ही नहीं लग रहा है कि मानसून लगा हुआ होगा। अब यहाँ से संगम दिखता है तो देखते हैं जी आजकल मानसून के टाइम पे गंगा नदी कैसे दिखती है। अब ठीक सामने से जो एकदम मटमैली सी आ रही है वो है अलकनंदा। और यहाँ वाला देखो ये जो भागीरथी नदी है इसका पानी अलग ही है। और यहाँ से दोनों मिक्स हो रहा है और आगे है गंगा नदी। हर हर महादेव। यहाँ पर देखो भोलेनाथ जी की कितनी बड़ी मूर्ति है। अभी तक मौसम ने हमारा अच्छा साथ दिया, मुझे तो पता ही नहीं लग रहा है कि मैं मानसून के टाइम पे कहीं राइड पे निकला हूँ। एक भी बूंदाबांदी कहीं पर नहीं मिली। सामने की तरफ देखो बहुत सारे होटल बने हुए हैं। अभी हम लोग तीन धारा पहुंच गए हैं और यहाँ से ऋषिकेश है 56 किलोमीटर। और यहाँ पर बहुत सारी बसें रुकती हैं। पहुँच गए हैं जी तोता घाटी। ये देखो कैसे पहाड़ों के बीच से सड़क जा रही है। अभी हम लोग ऋषिकेश से थोड़ा पहले रुके हुए हैं। बाकी यहाँ से देखो ऋषिकेश है अब 30 किलोमीटर। और अब ऋषिकेश आते ही हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो गई है। ऋषिकेश में हमारा स्वागत हो रहा है बारिश से। और ये ठीक सामने अभी तो पेड़ आ गए हैं, हल्का सा ऋषिकेश दिखाई देने लगा है। ऋषिकेश मार्केट आज खाली खाली नज़र आ रही है। वो इसलिए हो सकता है क्योंकि आजकल बारिश हो रही है डेली, तो जो भी यात्री हैं वो कम चल रहे हैं। अब देखो ऋषिकेश की सड़कों को कितने अच्छे ढंग से सजाया है दोनों तरफ से। वाह, अच्छा लग रहा है दिखने में। तो भैया अभी बाइक में भी फ्यूल नहीं है, 2 डंडी बची हुई है, तो अब यहाँ से फ्यूल भरवा देते हैं इसमें भी। ला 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 नॉर्मल, बस बस बस। अब जाकर टंकी फुल हुई है। अभी देहरादून पहुंच गए हैं और अब हम जा रहे हैं एक बार अक्खी के घर पे। चलिए जी अभी रात के 8 बज गए हैं और अक्खी के घर पे ना बहुत लेट लग गई, आराम से बैठे रहे और अब हम लोग निकल रहे हैं। चलिए जी अभी फाइनली घर में पहुंच गए हैं और भैया भी ड्यूटी से घर आ गए हैं। अब गांव से मैं Rishu की फेवरेट चीज़ लेकर आया था, तो Rishu को हैं? <laughs> दो दो इसके अंदर है, ये खुला
मैंने पहचान किया है
क्या है ये?
स्ट्रॉबेरी।
कैसी लगी आपको स्ट्रॉबेरी?
बहुत अच्छी है।
<laughs> कसम से।
अच्छा।
<laughs> Rishu भी खुश हो गया। ये देखो अभी भी एकदम फ्रेश है। कहाँ मिलती है ये?
जंगल में।
हाँ ठीक है, खाओ आराम से।
आराम से।
चलो भाई अभी डिनर करते हैं। आज बनी है क्या?
नहीं नहीं नहीं, खाना बिगड़ जाएगा। अरे मेरा खाना भी
आज बनी है मिक्स वेज और ये बनी है खीर रोटी।
नहीं बिगड़ जाएगा।
अभी हमारा रात का खाना पीना हो गया है। फिलहाल देहरादून में मेरा कुछ काम है जो कि 1-2 दिन में हो जाएगा। तो चलो इस वाले ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड। बाय।